Hello my dear students, welcome back to the channel with my new video. My name is Aamir from A1 Coaching. तो स्टूडेंट कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे से होंगे और अपनी स्टडी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। तो बेटा लास्ट वीडियो में हम लोगों ने सप्लाई चैप्टर स्टार्ट किया था और वो कंप्लीट भी कर दिया था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई क्या होता है। कुछ बुक्स में इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई सप्लाई में ही सप्लाई साथ में ही दे रखा है। फ्रैंक की जो बुक है जिनके पास ISC Economics की, उनका तो सेम है, कुछ बुक्स में अलग-अलग भी है। तो बहरहाल तो हम लोगों ने दो पार्ट्स में किए, सप्लाई अलग किया, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई अलग करेंगे और न्यूमेरिकल का वीडियो नेक्स्ट वीडियो में आएगा तो पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। थ्योरी वाला पोर्शन आज पूरा कंप्लीट हो जाएगा न्यूमेरिकल को छोड़कर, ठीक है। तो आज हम लोग बात करेंगे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई क्या होता है। सप्लाई का मतलब तो पता है, लास्ट वीडियो में बताया था डिटेल में कि ना कि आप जितना भी बेचना चाहते हो, जितनी आपकी इच्छा है, विलिंगनेस है, वो सप्लाई होती है। मेरे पास दस मार्कर है लेकिन मैं पाँच बेचना चाहता हूँ तो सप्लाई कितने की हुई? पाँच की हुई, ठीक है। सप्लाई तो पता था। अब बात यहाँ पर यह है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। भाई मुझे ये पता है कि प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई बढ़ती है, प्राइस घटता है तो सप्लाई घटती है, ये बात तो पता है, ये मुझे भी पता है, आप लोग को भी पता है। भाई लॉ ऑफ सप्लाई बोलता है कि प्राइस बढ़ेगी सप्लाई बढ़ेगी, प्राइस घटेगी सप्लाई घटेगी, ये बोलता है क्या? Law of supply. बट इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे meaning of elasticity of supply. जैसे कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में ही पढ़ के आए थे कि सप्लाई तो बढ़ेगी, सप्लाई तो बढ़ेगी, सप्लाई तो घटेगी, लेकिन बेटा सप्लाई कितनी बढ़ेगी, हाउ मच, कितनी, हाउ मच सप्लाई में कितना चेंज आएगा, कितनी बढ़ेगी, कितनी कम होगी, कौन बताएगा? इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। मतलब सप्लाई में कितना चेंज हुआ, इतना सा चेंज हुआ, इतना ज़्यादा चेंज हुआ, कितना चेंज हुआ, ये कौन बताएगा? ये हमें बताएगा हमारा अपना प्यारा इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। तो क्या है? Price elasticity of supply measures the degree of responsiveness. क्या लिखा है? Degree of responsiveness of the quantity. कितनी डिग्री, कितना चेंज हुआ है सब quantity supplied of a commodity to a change in its price. उसके प्राइस में चेंज होने की वजह से, उसके प्राइस में चेंज होने की वजह से सप्लाई में कितने का चेंज हो रहा है, कौन बताएगा हमें अपना इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। नेक्स्ट है बेटा हमारा, अब यहाँ से समझ में आ गया इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का मतलब, ठीक है। नेक्स्ट है degrees of elasticity of supply. जैसे degrees of elasticity of demand पढ़े थे ना, ED equal to zero, ED equal to infinite, ED less than one, ED greater than one पढ़े थे ना, तो बस उसी तरह ये भी है आपका degrees of elasticity of supply. अब क्लिप मैं ऐड कर दे रहा हूँ क्योंकि इसके आगे का पार्ट्स इसमें है पढ़ाया हुआ ऑलरेडी, तो मैं क्लिप ऐड कर दे रहा हूँ, उसको आप लोग देख लेना। कोई डाउट आ जाएगा तो कमेंट सेक्शन में Instagram पे कॉन्टैक्ट कर लेना। सप्लाई ये क्या होता है सर, ये क्या होता है बताइए हमें। तो देखो प्राइस इनइलास्टिक सप्लाई का मतलब होता है इन इलास्टिक, इस वर्ड को देखो इनइलास्टिक सप्लाई, मतलब प्राइस में तो चेंज हो रहा है लेकिन सप्लाई क्या बेटा, इनइलास्टिक। इनइलास्टिक यानी कि कोई चेंज नहीं हो रहा है, प्राइस में चेंज हो रहा है बट सप्लाई में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। कैसे बेटा, चलो उसको देखते हैं करके। ले लेते हैं हम लोग एक फिगर पहले अपना। ये इधर लिया हम लोगों ने प्राइस, इधर हम लोगों ने लिया बेटा सप्लाई। जस्ट सपोज मान लो प्राइस टेन रुपीज़ था तो सप्लाई कितनी थी, हंड्रेड थी। फिफ्टी फिफ्टी के हम लोग क्वांटिटी में लेंगे, कितने कितने के, फिफ्टी फिफ्टी क्वांटिटी में। और जब प्राइस हमारा ट्वेंटी हुआ तो सप्लाई हमारी कितनी हुई, अभी भी क्या है, हंड्रेड ही है। मतलब प्राइस इन इलास्टिक सप्लाई का मतलब क्या है, ये बोला elasticity E S equal to zero, यानी कि सप्लाई में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। हम लोग वन मान के चलते हैं, क्या मान के चलते हैं बेटा, वन। अगर वन से ज़्यादा होगा तो सप्लाई क्या हो रही है, ज़्यादा हो रही है कंपेयर टू क्वांटिटी, ठीक है। लेकिन इस तरह से चलता है E S less than one, E S greater than one, E S equal to one. अभी पढ़ोगे समझ में आएगा। तो हम लोग अगर वन से ज़्यादा होगा तो सप्लाई में ज़्यादा चेंज हो रहा है, वन से कम होगा सप्लाई में कम हो रहा है। तो यहाँ पे क्या है, प्राइस टेन है और प्राइस भी ट्वेंटी है, यहाँ सप्लाई हंड्रेड है, यहाँ सप्लाई हंड्रेड है, यानी प्राइस में तो चेंज हुआ लेकिन सप्लाई में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। इसको हम लोग डायग्राम में कैसे बनाएंगे, कर्व में कैसे बनाएंगे। ये हो गया आपका एक्स एक्सिस, ये हो गया बेटा आपका वाई एक्सिस। इधर साइड हम लोग क्या लेते हैं बेटा, प्राइस आपको पता ही होगा, तो यहाँ पे जीरो, फिर आगे बढ़ो टेन का ले लें, यहाँ पे लिया मैंने टेन और यहाँ पर मैंने लिया ट्वेंटी। इधर कितना लें, फिफ्टी फिफ्टी में, तो यहाँ पे ले लो फिफ्टी और यहाँ पर फिर मैंने ले लिया बेटा हंड्रेड। अब देखो जब टेन पे प्राइस था सप्लाई कितनी थी, हंड्रेड। जब टेन पे प्राइस था सप्लाई कितनी थी, हंड्रेड। दिख रहा है, समझ में आ रही बात। उसके जब प्राइस ट्वेंटी हुआ तो सप्लाई कितनी है, ट्वेंटी है, मतलब प्राइस में चेंज हुआ लेकिन सप्लाई में कोई चेंज नहीं हुआ। तो ट्वेंटी में भी सप्लाई कितनी है, इतनी है। ये हो गया आपका पॉइंट ए, ये हो गया आपका पॉइंट बी। दिख रहा है ये आपको ऊपर की तरफ स्ट्रेट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये क्या शो कर रहा है, ये सिग्निफाई कर रहा है कि एस इक्वल टू जीरो। मतलब कैसी सप्लाई है आपकी, प्राइस इनइलास्टिक सप्लाई पहली होती है जिसमें प्राइस में चेंज तो होता है बट सप्लाई में कोई चेंज नहीं होता है। क्लियर हुई ये लाइन, ये बात समझ में आई बेटा आप लोगों को कि नहीं आई? क्लियर है, समझ में आ गया। अब दूसरा देखो, प्राइस इलास्टिक सप्लाई ये क्या होता है, ये बता रहा है E S equal to infinity. इसका मतलब क्या है, मतलब इसका अपोजिट। अब की बार क्या हुआ कि हमने लिया प्राइस और हमने लिया सप्लाई। प्राइस यहाँ पर टेन था, ट्वेंटी था, यहाँ पर क्या बेटा प्राइस में कोई चेंज नहीं, प्राइस टेन है और प्राइस टेन ही है, लेकिन सप्लाई में बहुत चेंज हो रहा है। सप्लाई में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। यहाँ पर सप्लाई हंड्रेड है, यहाँ पर सप्लाई मान लो आपकी वन फिफ्टी हो गई, ठीक है। प्राइस यहाँ पर कितना है, टेन था, ट्वेंटी था, सप्लाई में कोई चेंज नहीं था, बट यहाँ पर अपोजिट है। ये क्या होता है, प्राइस इलास्टिक सप्लाई, ये, ये इन इलास्टिक थी, कोई चेंज ही नहीं था, और ये प्राइस इलास्टिक मतलब प्राइस में कोई चेंज नहीं लेकिन सप्लाई में चेंज है। कैसे बनेगा, ले लो भाई आपका एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। ये बताओ फ्रेम में आ रहा है कि नहीं नीचे तक पूरा आ रहा है, आ रहा है, क्लियर आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया आपका बेटा वाई एक्सिस। यहाँ पर हम लोग लेते हैं हमेशा जीरो, आ, कितना कितना लें, चलो हम लोग लेते हैं टेन, फिर लेते हैं हम लोग ट्वेंटी, फिर बेटा यहाँ पर कितना है फिफ्टी फिफ्टी का ले लें, फिफ्टी, वन हंड्रेड और फिर वन फिफ्टी। अब ये बताओ जब प्राइस टेन है आपका तो कितना है, वन, प्राइस टेन है तो कितना है हंड्रेड, ठीक है भाई। और जब आपका प्राइस टेन ही है लेकिन सप्लाई चेंज हो गई है, प्राइस उतना ही है लेकिन सप्लाई चेंज हो गई है, तब क्या होगा, तो अब क्या हो जाएगा बेटा वन फिफ्टी, कितना हो जाएगा वन फिफ्टी। देख रहे हो कुछ, यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, यानी कि किधर जा रहा है, इधर जा रहा है। इसमें आप लोगों ने देखा ऊपर की तरफ जा रहा था, इसमें को मैं अलग से बना दे रहा हूँ, देखो इधर ये है आपका पॉइंट ए और ये है आपका पॉइंट बी, मतलब किधर जा रहा है, इधर साइड जा रहा है, और इधर कहाँ जाता है, ऊपर की तरफ जा रहा था। समझ में आ रही बात, एकदम स्ट्रेट लाइन जा रही है देखो वन एट्टी की, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा था। तो जब आपका आपके एमसीक्यू में अलग से क्वेश्चन आता है, ऐसे ग्राफ दे देगा, अगर ऊपर की तरफ जा रहा है बताओ इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई क्यों कौन सी है, तो आप बताओगे प्राइस इन इलास्टिक है, जब ऊपर की तरफ जा रहा है एकदम स्ट्रेट। लेकिन अगर ऐसे जा रहा है वन एट्टी डिग्री में जा रहा है, तब क्या बताओगे प्राइस इलास्टिक सप्लाई, मतलब एस इक्वल टू इन्फिनिटी। कब, इस तरह के फिगर में। समझ में आई बात, ये हो गया आपका दो। क्लियर हो बेटा यहाँ तक कि नहीं, बताओ। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लेना, Instagram पे कांटेक्ट कर लेना जैसे आप लोग करते हो। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे देखते हैं हम लोग इसके, ठीक है। तो बेटा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं थर्ड हमारा क्या होता है। थर्ड होता है हमारा रिलेटिवली इलास्टिक। क्या होता है, रिलेटिवली इलास्टिक। बेटा ये क्या होता है, रिलेटिवली इलास्टिक का मतलब होता है देखो कि जब प्राइस में तो चेंज हो रहा, अभी हम लोगों ने देखा प्राइस में एक बार चेंज हुआ तो क्वांटिटी में चेंज नहीं हुआ, एक बार हम लोगों ने देखा प्राइस में तो चेंज हुआ लेकिन सॉरी प्राइस में चेंज नहीं हुआ तो वो क्या हुआ, कॉस्ट सप्लाई में बहुत चेंज हुआ। लेकिन अब क्या है कि प्राइस में तो चेंज हो रहा है, समझ रहे हो। रिलेटिवली इलास्टिक का मतलब होता है कि ये इलास्टिक होता है, ज़्यादा इलास्टिक होता है। मतलब कहने का कि आप मान लो आपने प्राइस लिया, ठीक है, और सप्लाई लिया, ठीक है। अब प्राइस में क्या हुआ बेटा, प्राइस में तो चेंज हुआ, नॉर्मल चेंज हुआ, प्राइस दस से कितना हुआ, बीस हो गया, लेकिन जो आपकी सप्लाई थी ना वो, वो कितनी होगी, हंड्रेड से कितनी होगी, टू हंड्रेड हो गई। समझ में आ रही बात, मतलब प्राइस में तो खाली नॉर्मल चेंज हुआ लेकिन सप्लाई वन हंड्रेड से टू हंड्रेड हो गई। समझ में आ रही बात, ज़्यादा चेंज हो गया। या फिर आप ये कह सकते हो, हम्म, और थोड़ा ले लो फिफ्टी से टू हंड्रेड। समझ में आ रही बात, प्राइस में तो थोड़ा सा चेंज है दस से बीस, लेकिन इसमें डेढ़ सौ गुना चेंज हो रहा है बहुत। तो जब प्राइस में कम चेंज हो और सप्लाई में ज़्यादा चेंज हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, रिलेटिवली इलास्टिक, यानी कि एक से क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा, एक से क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। आप करोगे तो वहाँ पर जब सॉल्व करोगे इस तरह से फॉर्मूले जो बताया था मैंने, delta Q upon delta P into P upon Q, delta Q upon delta P into P upon Q, ये आपका फॉर्मूला रहेगा, ठीक है। तो इससे करोगे तो आपका आएगा हमेशा आंसर, जो भी यहाँ पर आएगा सॉल्व करने पे वो वन से ज़्यादा आएगा, टू आएगा, वन पॉइंट सिक्स आएगा, वन पॉइंट फाइव आएगा, बट वन से ज़्यादा आएगा, ठीक है। देखिए आपका न्यूमेरिकल है नहीं इसलिए मैं नहीं करा रहा हूँ, ये आपने ले लिया, मतलब नॉर्मल समझो प्राइस में तो चेंज हुआ दस का, लेकिन सप्लाई में कितना ज़्यादा चेंज हुआ, इसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिवली इलास्टिक सप्लाई। अगर इसको हमें डायग्राम बनाना तो कैसे बनाएंगे, जल्दी से बनाओ, एक ले लो अपना बेटा, आ, ये आपने लिया एक्स एक्सिस, ये बेटा आपने क्या लिया वाई एक्सिस, आपने यहाँ पे लिया कितना ज़ीरो, प्राइस आपने लिया यहाँ पे टेन, यहाँ पे आपने लिया ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ पर कितना कितना ले, थोड़ा और बड़ा बना लो बेटर रहेगा। यहाँ पर आपने लिया फिफ्टी, फिर आपने लिया वन हंड्रेड, फिर आपने लिया वन फिफ्टी, यहाँ पर आपने लिया कितना बेटा टू हंड्रेड। और जब प्राइस टेन था तो कितनी थी डिमांड फिफ्टी, तो आप यहाँ से आओ और ये लेके आ जाओ, ठीक है। फिर आपका प्राइस ट्वेंटी था तो कितना हो गया टू हंड्रेड, ट्वेंटी से आप जाओ और टू हंड्रेड, ठीक है। तो एक तो आपका ये है, एक तो आपका ये है, कुछ देख रहे हो आप कैसे बन रहा है। तो ए पे दस से पचास था, ये कितना है बीस है, समझ में आ रही बात। तो जब टेन पे कितना था बेटा फिफ्टी था, ट्वेंटी पे कितना था टू हंड्रेड था। तो इस तरह से बनता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं E S less than greater than one. समझ में आई बात। तो इलास्टिक सप्लाई क्या होती है पर ज़्यादा होती है, वन से ज़्यादा होती है। क्लियर हुआ, समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पर, ठीक है। चलो आगे देखो, इसको रफ करूँ, यहाँ पे स्पेस थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। चलो कोशिश करता हूँ कि यहीं पे बन जाए तो आपको थोड़ी क्लैरिटी मिलेगी। ये वाला आपको मैं रेड मार्कर से बना देता हूँ, थोड़ा अच्छे समझ में आएगा, ठीक। नंबर फोर्थ है हमारा रिलेटिवली इनइलास्टिक सप्लाई। यहाँ पर लिया प्राइस, यहाँ पर लिया सप्लाई। अब यहाँ पर इसका उल्टा, यहाँ पर क्या था प्राइस में थोड़ा चेंज था, सप्लाई में बहुत ज़्यादा चेंज था। यहाँ पर क्या बेटा प्राइस में यहाँ पे प्राइस टेन था और अब प्राइस टेन से फिफ्टी हो गया, चार गुना ज़्यादा हो गया। यहाँ पर डबल था, दस से बीस हुआ था, यहाँ प्राइस दस से पचास, थोड़ा कम ले लो, दस से चालीस हो गया। कितना हो गया दस से चालीस हो गया। लेकिन सप्लाई पहले कितनी थी वन हंड्रेड, और अभी सप्लाई कितनी हुई वन हंड्रेड से वन ट्वेंटी। जब प्राइस में तो चेंज हो, प्राइस में तो बहुत ज़्यादा चेंज हो, लेकिन सप्लाई में ज़्यादा चेंज नहीं हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं रिलेटिव इन इलास्टिक या फिर लेस यूनिट इलास्टिक। और इसमें क्या होता है रिलेटिवली इलास्टिक। रिलेटिवली इलास्टिक का मतलब होता है कि जब प्राइस में तो चेंज हुआ, प्राइस में चेंज हुआ, लेकिन सप्लाई में बहुत ज़्यादा चेंज हुआ, वो क्या हुआ रिलेटिवली इलास्टिक। लेकिन जब प्राइस में चेंज ज़्यादा हुआ लेकिन सप्लाई में कम हुआ, मतलब चेंज तो हो रहा है सप्लाई में लेकिन कम हो रहा है, कंपेयर टू प्राइस कम हो रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिव इलास्टिक और लेस यूनिट इलास्टिक। उसमें कैसे बनता है E S greater than one. अब इसको कैसे बनाएंगे देखो भाई, चलो बनाओ।
आपने लिया एक एक्स एक्सिस, यहाँ पर आपने लिया बेटा वाई एक्सिस, यहाँ पर ले लो ज़ीरो, यहाँ पर ले लिया मैंने टेन, ट्वेंटी, थर्टी और यहाँ पर ले लिया फोर्टी, ठीक है। यहाँ पर कितने कितने से लें, फिफ्टी, वन हंड्रेड और वन फिफ्टी। तो टेन पे कितना है बेटा, वन हंड्रेड, तो टेन पे जाओ वन हंड्रेड। उसके बाद बेटा फोर्टी पे कितना है, वन ट्वेंटी। तो वो प्राइस यहाँ से यहाँ पहुँच गया, प्राइस कहाँ से कहाँ पहुँच गया, लेकिन उसमें चेंज कितना है, खाली ट्वेंटी का। ट्वेंटी कहाँ पर होगा, कुछ यहीं पास होगा, तो यूँ ऐसे बनेगा आपका, दिख रहा है कुछ, समझ में आ रही बात, कितना थोड़ा सा चेंज आया है, यहाँ पर कितना ज़्यादा चेंज था, दिख रहा हो, जितना इतना हो रहा था चेंज और यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिलेटिवली इनइलास्टिक। मतलब प्राइस पे तो बहुत ज़्यादा चेंज है लेकिन सप्लाई में उस हिसाब से चेंज नहीं है, तो इसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिवली इनइलास्टिक और इसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिवली इलास्टिक। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे देखते हैं क्या करना है हमें, ठीक है। तो देखिए हमारा लास्ट है unit elastic supply. Unit elastic supply क्या बताता है, ये बोलता है एस इक्वल टू वन, यानी कि प्राइस में और सप्लाई में जो चेंज हो रहा है दोनों इक्वल है। मतलब जिस स्पीड से प्राइस चेंज हो रहा है उसी स्पीड से सप्लाई भी चेंज हो रही है। हम लोगों ने प्राइस कितना कितना लिया था हर बार, यहाँ पे मान लो हमने मैंने लिया प्राइस, यहाँ पर मैंने लिया बेटा सप्लाई, ठीक है, ये हमारा लास्ट है इसका, ठीक है। तो जब प्राइस ये बोल रहा है, प्राइस टेन था फिर ट्वेंटी हुआ, मतलब बराबर चेंज हुआ, तो हम लोगों ने क्वांटिटी कितनी कितनी ली थी, फिफ्टी की, तो यहाँ पर सप्लाई कितनी थी बेटा पहले वन हंड्रेड, अब सप्लाई कितनी होगी बेटा वन फिफ्टी। तो समझ में आ रही बात, ये बोल रहे हैं कि जितना प्राइस चेंज हो रहा है उसी हिसाब से सप्लाई भी चेंज हो रही है। इसका डायग्राम कैसे बनेगा, ये लो आप एक्स एक्सिस, थोड़ा सा ठीक ठाक बना लिया जाए, एक्स एक्सिस ये हो गया हमारा वाई एक्सिस, यहाँ पर होता है हमारा प्राइस और यहाँ पर होता है बेटा हमारा क्वांटिटी, यहाँ पर ले लो बेटा ज़ीरो। अब इसको कैसे बनाएंगे, प्राइस कितना था टेन, तो यहाँ पर लिया मैंने प्राइस टेन, यहाँ पर मैंने प्राइस लिया ट्वेंटी, यहाँ पर सप्लाई कितनी थी फिफ्टी फिफ्टी का लो, फिफ्टी, वन हंड्रेड और वन फिफ्टी। तो जब प्राइस टेन था तो सप्लाई कितनी थी वन हंड्रेड, सप्लाई टेन, तो यहाँ पे आओ और ये हो गया आपकी टेन हंड्रेड पॉइंट एक हो गया। फिर जब प्राइस आपका ट्वेंटी तो सप्लाई कितनी होगी बेटा वन फिफ्टी, तो ट्वेंटी से कहाँ गया वन फिफ्टी, ये हाँ आया कुछ, तो ये हो गया आपका। तो एक यहाँ से ये बना आपका, कुछ दिख रहा है, यूं बन रहा है आपका कर इस तरह से एकदम स्ट्रेट, देख रहे हो, एकदम बढ़िया, एकदम बराबर से बन रहा है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, ए बी। तो ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, ये समझ में आ रही बात, इसको हम लोग बोलते हैं यूनिट इलास्टिक सप्लाई। यहाँ पर एस इक्वल टू वन मतलब टोटल, टोटल बराबर से बन रहा है, जितना भी प्राइस में चेंज उतना ही सप्लाई में चेंज हो रहा है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बेटा, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा, ठीक है।
अब आपका बचा है last topic, factor determining elasticity of supply. तो फैक्ट हाँ तो चलो अब आगे देखते हैं कि factors affecting elasticity of supply क्या क्या होते हैं और determinants of elasticity of supply क्या बोलते हैं। तो दोनों तरह से क्वेश्चन आ सकता है, चाहे फैक्टर्स अफेक्टिंग बोले चाहे डिटर्मिनेंट बोले, दोनों ही एक ही सेम बात है, ठीक है। तो फैक्टर्स का मतलब तो आपको पता है, डिमांड में भी पढ़ के आए हो, सप्लाई में भी पढ़ के आए हो कि फैक्टर्स का मतलब होता है ऐसे कौन कौन से फैक्टर होते हैं जिनकी वजह से सप्लाई इफेक्ट होती है। यहाँ पर आपको फैक्टर देखना है कौन से ऐसे फैक्टर है जिनकी वजह से सप्लाई कभी कभी सप्लाई कभी आपकी इलास्टिक होगी और कभी क्या होगी आपकी इनइलास्टिक होगी। इलास्टिक का मतलब क्या होता है, हाईली इलास्टिक, मतलब सप्लाई में ज़्यादा चेंज होगा, और इनइलास्टिक का मतलब होता है लेस, सप्लाई में लेस चेंज होगा, ठीक है। इस चीज़ को पहले तो अपने माइंड में सेट कर लो। सप्लाई अगर इलास्टिक है तो उसमें ज़्यादा चेंज होगा, हाईली होगा, और इनइलास्टिक है यानी कि सप्लाई में लेस चेंज होगा, ठीक है। अब देखो पहला फैक्टर्स क्या है इसमें, behaviour of cost of production. आपको ये देखना है कि सप्लाई में क्या होगा, ज़्यादा चेंज होगा कि कम। अगर ज़्यादा होगा तो इलास्टिक होगी सप्लाई, अगर सप्लाई में कम चेंज होगा तो वो क्या होगी, इनइलास्टिक। तो समझो पहला पॉइंट है behaviour of cost of production. Behaviour of cost of production. मान लो आप कोई चीज़ बनाते हो, कोई चीज़ में मान लो एग्जांपल ले लो, आप ये बनाते हो, ये डस्टर बनाते हो, क्या बनाते हो, डस्टर बनाते हो। इसमें देखो ये लगा हुआ है, है ना, और प्लास्टिक लगी है, और मतलब जो भी फेविक्विक वगैरह लगा हुआ है, इसे जोड़ा उड़ा गया होगा। तो अब ये क्या है आपका डस्टर है। इस डस्टर को बनाने में भाई कुछ ना कुछ कॉस्ट आती है। अब मैं सौ बनाता हूँ, कितने डस्टर बनाता हूँ, सौ डस्टर बनाता हूँ। अब मुझे इसका जो आउटपुट है बढ़ाना है, मतलब मुझे डस्टर सौ की जगह दो सौ बनाने, तीन सौ बनाने हैं, ठीक है। तो उसका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, डस्टर को बनाने में जो पैसा लगता है, ठीक है, अगर उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सस्ता है, मतलब मतलब कम पैसे में है, अगर मैं इसकी सप्लाई बढ़ाऊंगा और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में ज़्यादा चेंज नहीं आएगा, मतलब डस्टर को और ज़्यादा बनाने के लिए कॉस्ट में ज़्यादा चेंज नहीं आएगा, बीस रुपये का था तो पच्चीस रुपये होगा, ज़्यादा कॉस्ट में फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो वहाँ पर सप्लाई क्या होगी, वहाँ पर सप्लाई होगी इलास्टिक। क्या होगी, इलास्टिक। क्यों होगी सप्लाई में, क्यों होगी, क्योंकि ईजिली हम ईजिली हम और डस्टर बना सकते हैं, तो सप्लाई में ज़्यादा चेंज होगा। लेकिन अगर मान लो कोई ऐसा सामान बना, बना रहे हो जिसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत महंगा है, जिसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत महंगा है, मतलब थोड़ा सा भी आप सप्लाई बढ़ाते हो तो कॉस्ट उसकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ऐसे केसेस में सप्लाई क्या होगी, इनइलास्टिक। क्या होगी, इनइलास्टिक। क्यों होगी भैया इनइलास्टिक, उसका सीधा सा सिंपल सा रीज़न है बेटा, जब कॉस्ट ज़्यादा लगेगी तो लोग सप्लाई को ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है, और कॉस्ट कम लगेगी सप्लाई को ज़्यादा बढ़ाएंगे, ठीक है। नंबर टू पर देखो बेटा क्या है, टाइम एलिमेंट। क्या है, टाइम एलिमेंट। अगर आप कोई भी चीज़ सामान बनाते हो, ठीक है, उसको बनाने के लिए आपके पास शॉर्ट टाइम है, क्या है, शॉर्ट रन की बात हो रही है, तो शॉर्ट रन मतलब दो दिन में बोला गया भैया दो दिन में मुझे पचास शर्ट, पाँच सौ शर्ट बना के दो, क्या दो दिन में पाँच सौ शर्ट पॉसिबल है? नहीं है। तो ऐसे में क्या होगा, अगर शॉर्ट रन की बात है, कोई भी आपको सप्लाई बढ़ानी है, सप्लाई बढ़ानी है शॉर्ट रन में, तो वहाँ पर सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक, ठीक है। उसी की जगह पे टाइम एलिमेंट में अगर आपके पास लॉन्ग टाइम है, मैंने बोला कि भाई मुझे छः महीने बाद चाहिए, अभी से ऑर्डर दे दे रहा हूँ, तो वहाँ पर सप्लाई क्या होगी? इलास्टिक होगी, क्योंकि भाई मेरे पास टाइम ज़्यादा है, मैं अपने हिसाब से सप्लाई बढ़ा सकता हूँ, सप्लाई में कोई फ़र्क नहीं आएगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई, क्लियर है? चलो अब इसी को अपने हिसाब से सोचते जाओ कि वहाँ पर क्या इफेक्ट होगा, क्या होगा, रटना नहीं है। Number third, nature of the commodity. Commodity का नेचर कैसा है? दो तरह के गुड्स होते हैं, एक होता है पेरिशेबल और एक होता है बेटा ड्यूरेबल। ड्यूरेबल गुड्स का मतलब जिसकी लाइफ होती है, पेरिशेबल मतलब जो जल्दी नष्ट हो जाते हैं, जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। अगर पेरिशेबल गुड्स है तो वहाँ पर सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक। क्यों होगी भाई? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे हम लोग, थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाएंगे। क्यों? क्योंकि वो ख़राब हो जाएंगे, बिकेंगे नहीं तो, जैसे वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ये सारी चीज़ें। लेकिन ड्यूरेबल में क्या है, इसको हम लोग संभाल के रख भी सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, वेयर हाउस में रख देंगे, ख़राब नहीं होगा। तो इसकी सप्लाई क्या होगी? इलास्टिक होगी, ठीक है। पेरिशेबल गुड्स में सप्लाई इनइलास्टिक होगी, ड्यूरेबल गुड्स में सप्लाई इलास्टिक होगी। नेचर ऑफ इनपुट, इनपुट जब हम लोग कुछ इनपुट डालते हैं तभी तो हमें आउटपुट मिलता है ना, इनपुट देते तो आउटपुट मिलता है। तो इनपुट का मतलब यहाँ पर है कि जो भी आप सामान बना रहे हो, है ना, जो भी आप सामान बना रहे हो, अगर वो ईजिली अवेलेबल है, भाई जैसे मैं ये मार्कर बना रहा हूँ, मार्कर बनाने के लिए प्लास्टिक, इंक, ये सारी चीज़ें ईजिली अवेलेबल है, मिल जाता है, तो उसकी सप्लाई क्या होगी? इलास्टिक होगी। अगर ईजिली अवेलेबल नहीं है, सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक होगी। यहाँ तक बात समझ में आई, क्लियर है? चलो उसके बाद बेटा nature of techniques of production. Techniques of production क्या नेचर है उसका, टेक्निक समझते हो? अगर किसी सामान को बनाने में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है, मतलब जैसे कोई सामान आप बनाते हो और वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स मतलब इतनी आसानी से नहीं बनता, बहुत ज़्यादा चीज़ उसमें लानी पड़ती है, मिलानी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, तो उसमें सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक। भाई इतना ज़्यादा चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर किसी को बनाने का जो प्रोडक्ट बनाते हो उसको बनाने की टेक्निक ईजी है, सिंपल है, तो वहाँ पर क्या होगा? सप्लाई, वहाँ पर सप्लाई आपकी इलास्टिक होगी। सप्लाई क्या होगी वहाँ पर बेटा आपकी? इलास्टिक होगी, बहुत ज़्यादा चेंज होगा। लास्ट है रिस्क टेकिंग। रिस्क टेकिंग मतलब समझते हो ना, रिस्क लेने वाला, तो एंटरप्रेन्योर समझते हो। तो अगर आपका एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर मतलब जो बिजनेसमैन है, अगर एक बिजनेसमैन रिस्क लेने वाला है, वो रिस्क लेना पसंद करता है, तो वहाँ पर सप्लाई क्या होगी?
इलास्टिक लिख लेना। If entrepreneur, if entrepreneur is risk taking then supply will be elastic. लेकिन अगर एंटरप्रेन्योर डरपोक टाइप का है, रिस्क टेकर नहीं है, रिस्क लेना नहीं चाहता है, वहाँ पर सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक होगी। वहाँ पर सप्लाई क्या होगी? इनइलास्टिक होगी। समझ में आई बात? क्लियर हो बेटा? तो ये हो गया आपका factors affecting elasticity of supply, और आपका चैप्टर भी इसी के साथ कंप्लीट हो गया। स्क्रीनशॉट लेना है, ले लो, चलो ठीक है। तो आपका इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई चैप्टर भी कंप्लीट है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग न्यूमेरिकल देखेंगे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई के, और आपका चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग मार्केट की तरह स्टार्ट करेंगे। मैंने आप लोगों से बोला, एक वीडियो बनाई थी मैं जिसमें पूरा का पूरा इकोनॉमिक्स में आपका सितंबर में कंप्लीट करा दूंगा। पूरी स्ट्रेटजी भी बता रखी है, जाकर उसको देखो और उसको फॉलो करो और उस हिसाब से अपनी पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो। अदरवाइज बेटा वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।